नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, बेडरूम में अगर अटैच बाथरूम बनवा लेते हैं लोग तो वो समझते हैं कि मास्टर बेडरूम तैयार हो गया। एक्चुअल में दोस्तों, अगर आप सही मायनों में मास्टर बेडरूम बनवाना चाहते हैं तो चलिए आज दिखाता हूं दोस्तों किस तरीके से आप अपने लिए मास्टर बेडरूम जो है वो तैयार करवा सकते हैं। तो चलिए मैं आ गया हूँ साइट पे और डायरेक्ट यहीं से दिखाऊंगा दोस्तों, चूँकि मैं जो है वो पुराने वीडियो को एडिट करके मैं इस तरीके का जानकारी शेयर नहीं कर सकता हूं, क्योंकि दोस्तों मेरा एक तरीका होता है कि जितना आप इस वाले वीडियो से सीख सकते हैं उतना आप एडिटेड वीडियो से नहीं सीख सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं एंट्रेंस की। तो एंट्रेंस आपको साढ़े तीन फीट आप रखवा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों चौखट वगैरह लगाने में ये और जगह जो है वो माइनस होगा, ठीक है, इस चीज़ का आप ध्यान देंगे। दोस्तों ये है मास्टर बेडरूम। साइज़ की अगर बात कर लेते हैं, आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों, ये तेरह फीट इसका चौड़ाई है, ठीक है, बारह तेरह फीट आप रख सकते हैं, ठीक है। लंबाई की बात कर लेते हैं, आप देखेंगे ये वाकई में सोलह फीट दोस्तों इसका जो है वो लंबाई होने वाला है। सुनने में बहुत ज़्यादा आपको बड़ा लग रहा होगा दोस्तों, लेकिन इस चीज़ को एडजस्ट जब किया जाएगा तो आपको मैं यकीन दिलाता हूं कि ये जगह काफ़ी परफेक्ट है, ठीक है, चूँकि ये मास्टर बेडरूम बन रहा है, ठीक है। इस तरीके से जो खिड़की का जो सिल लेवल है उसमें आपको काम करना है। इधर भी बहुत सारे यूनिट बन रहे हैं, इसको मैं दिखाऊंगा, बशर्ते वीडियो पे बने रहिए। जो खिड़की है दोस्तों आप देख सकते हैं, साइज एक बार चेक कीजिए खिड़की का। और उससे भी खास बात दोस्तों, आप जो खिड़की का सिल लेवल है आमतौर पर लोग तीन फीट पे दिलवाते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ का जो सिल लेवल देंगे, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे जो है वो सिल लेवल है वो करीब करीब सोलह इंच पे आ रहा है, ठीक है। तो आपको मैं बता दूं दोस्तों, सोलह से बीस इंच आप अगर सिल लेवल रखेंगे तो जो आपके घर का जो एटमॉस्फेयर रहेगा दोस्तों बहुत सही रहेगा। और साथ ही साथ दोस्तों ये सिल लेवल ये भी डिपेंड करता है कि आपने जो है वो घर का प्लिंथ लेवल क्या रखा है, क्योंकि ग्राउंड फ्लोर पे दोस्तों हमें इस चीज़ को भी ध्यान देना पड़ता है कि आखिरकार आपके जो रूम का वेंटिलेशन है वो भी सही रहेगा और साथ ही साथ दोस्तों इस घर का जो फील है पूरी तरीके से चेंज हो जाता है। अगर हम सील लेवल जितना नीचे करते जाएंगे उतना ही दोस्तों आपको खुला और हवादार बेडरूम मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गए बेडरूम दोस्तों। बेडरूम के अलावे आपको क्या-क्या कुछ चीज़ें जो है वो ऐड करनी होती है, ये चीज़ भी आप देखते चलिए। दोस्तों बेडरूम में आप देख सकते हैं बीच में तो एक फैन बॉक्स आपको लगाना ही है, उसके अलावे दोस्तों आप देख सकते हैं अपने पैटर्न के अनुसार दोस्तों लाइट बॉक्स भी अपने जो है वो सीलिंग पे लगवा सकते हैं। देख सकते हैं ये लाइट बॉक्स लगा हुआ है, ठीक है। आप लाइट बॉक्स अगर नहीं लगवाते हैं, अगर छूट गया किसी कारणवश तो दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। आप जो है वो कॉर्निश लगवा सकते हैं, पीओपी से डिजाइन बनवा सकते हैं, या फिर दोस्तों अगर बजट की कोई इशू नहीं है तो आप फॉल सीलिंग भी करवा सकते हैं। लाइट वगैरह लगाना कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन दोस्तों ये सबसे सस्ता ऑप्शन है कि आप जो है वो सीलिंग में ही इस तरीके से लाइट लगा दें। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मैं आपको कुछ और दिखाने वाला हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ पे एक बाथरूम बनाया जा रहा है। इसके बारे में मैं थोड़ी सी डिटेलिंग करूँगा, पहले आप बाथरूम देख लीजिए। यहाँ पे जो अटैच बाथरूम बनाया गया दोस्तों, उसका साइज देख सकते हैं। इसमें दोस्तों कंबाइंड टॉयलेट कम बाथरूम दोनों चीज़ें हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों बाथरूम से जैसे ही निकलेंगे आपको ज़रूरत होती है ड्रेसिंग एरिया की, तो आप ये बचे हुए जो जगह है दोस्तों उसको एज ए ड्रेसिंग एरिया भी इस्तेमाल में ले सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे एक वॉश बेसिन भी दोस्तों आप इंस्टॉल करवा सकते हैं, ताकि दोस्तों हर एक छोटी चीज़ के लिए आपको जो है वो बाथरूम में नहीं जाना पड़े। अगर हाथ वगैरह धोना है तो बाहर से ही दोस्तों काम आप चला सकते हैं। इस जगह को आप जो है वो ड्रेसिंग एरिया के तौर पर जो है वो आप जो है पूरा का पूरा तैयार करवा सकते हैं। अभी इसमें बहुत काम होना बाकी है दोस्तों, अभी तो सिर्फ ढांचा तैयार हुआ है। बन जाने के बाद दोस्तों इस वीडियो को फिर से आप लोगों के लिए अपलोड करूंगा और दिखाऊंगा दोस्तों कि क्या कुछ चेंजेस जो है वो किया जाना बाकी है और अभी और बनने के बाद इसका क्या लुक आएगा आप शायद उस समय अच्छे तरीके से देख पाएंगे। तो चैनल को अभी के अभी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि वीडियोस आने ही वाले हैं। हमसे जुड़ सकते हैं आप फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी। तो हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।